नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा SSC chsl 2019 में Withheld candidates के बारे में। यहां पे कुल 104 कैंडिडेट्स को Withheld दिया गया है। तो यहां पर हम बात करेंगे कि Withheld देने का कारण क्या है, कैसे उनको Clear मिलता है और आपको अभी क्या करना चाहिए। जैसे कि पता है कि Withheld मिलते ही बहुत सारे कैंडिडेट जो है घबरा जाते हैं। ये जाहिर सी बात है कि इतने मेहनत करने के बाद आपने एग्जाम क्वालिफाई किया, हर स्टेज को आपने मेहनत करके क्वालिफाई किया और फाइनल मेरिट लिस्ट में जब आपका Withheld मिलता है तो एक झटका सा लग जाता है। तो यहाँ पे कैंडिडेट्स को सही मार्गदर्शन ना मिलने के कारण काफ़ी परेशानी होती है। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूँगा कि आपको क्या करनी चाहिए, एक एक प्रोसेस में आपको अच्छे से समझाऊंगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप SSC एस्पिरेंट है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि हर छोटी से छोटी अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं Withheld candidates के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपके साथ रीजन यहाँ पर डिस्कस करूँगा कि किन कारणों से आपको Withheld मिला है। तो देखिए यहाँ पे Withheld मिलने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। सबसे पहला जो आपका कारण है आपका जैसे कि सिग्नेचर का मिसमैच, दूसरा फ़ोटो का मिसमैच, तीसरा बायोमेट्रिक और चौथा बात कर सकते हैं किसी भी प्रकार के आपके डॉक्यूमेंट्स में यदि लगता है ऐसा कि उसमें थोड़ी सी भी मिसमैच है तो आपको Withheld दे दिया जाता है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपको किन रीजन के कारण Withheld मिला है? तो आपको यहाँ पर सबसे पहले पता करना पड़ेगा कि आपको किन चीज़ के कारण Withheld दिया गया है। तो आप यहाँ पे करेंगे क्या? तो यहाँ पे आपको दो चीज़ करनी चाहिए। पहला, आप अपने रीजनल ऑफिस जाकर भी पता कर सकते हैं, तो वो रहा ओरली मैटर। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप जितना जल्द हो सके दो आरटीआई कर दीजिए। पहला आरटीआई अपने रीजनल ऑफिस में और दूसरा हेड ऑफिस में, ठीक है। दोनों आरटीआई करके सबसे पहले आप अपना रीजन मांगिए कि किस कारण से आपको Withheld मिला है। उसके बाद आप एक एप्लीकेशन के साथ एप्लीकेशन, उसके बाद आपके जितने डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने एडमिट कार्ड हैं, सब लेकर अपने रीजनल ऑफिस में विजिट कीजिए। वहाँ पर लिखित आप एप्लीकेशन ले जाइए, अपना हर चीज़ अच्छे से उसमें अंकित कीजिए। लिखित एप्लीकेशन ले जाने के बाद अपने रीजनल ऑफिस में जाएंगे, वहाँ पर अपना एप्लीकेशन दीजिए और वहाँ से एक रिसीविंग ले लीजिए। उसके बाद आपको हेड ऑफिस में भी जाना चाहिए, जिसका हेड ऑफिस है दिल्ली, वहाँ पर भी आप जाइए लिखित एप्लीकेशन के साथ, वहाँ पर भी एक एप्लीकेशन वहाँ पर दे दीजिए और वहाँ से एक रिसीविंग ले लीजिए। उसके बाद आप वेट कीजिए, आपका 10 से 15 दिन के अंदर आरटीआई आ जाएगा। तो आरटीआई में आपको Clear मिल जाएगा कि हाँ इस रीजन के कारण आपको Withheld मिला है, तो वहाँ से आपको चीज़ें पता चल जाएगी। उसके बाद आप फिर से अपने रीजनल ऑफिस में विजिट कीजिएगा। देखिए आपका वो जो Withheld मिलता है तो आपके जो कोई भी चीज़ जैसे कि सिग्नेचर, फोटो, बायोमेट्रिक मिसमैच, उसको सीएफएसएल में भेजा जाता है। तो सीएफएसएल में लगभग 3 से 6 मंथ का समय लग जाता है।
इतने समय में बहुत सारे कैंडिडेट्स को Clear मिल जाता है। कुछ ऐसे भी कैंडिडेट्स रहते हैं जिनको तीन से छः नहीं, लगभग एक साल का समय भी लग जाता है। ये डिपेंड कर रहा है कि सीएफएसएल कितना जल्द उनको Clear दे दे रहा है। अब यहाँ पर आपके मन में डाउट उठेगा कि सीएफएसएल में जाकर क्यों ना कंटेक्ट कर ले, तो ऐसा नहीं है। सीएफएसएल में आप नहीं जा सकते हैं। सीएफएसएल में कोई भी डॉक्यूमेंट हो एसएससी के माध्यम से जाता है, वहाँ पर एसएससी खुद भेजती है और उनका रिपोर्ट एसएससी को ही मिलता है। आप हर चीज़, कोई भी इंफॉर्मेशन यदि पता करना चाहें तो एसएससी के माध्यम से ही आपको मिलेगा। आप सबसे पहले आरटीआई कीजिए, हर चीज़, हर अपडेट आरटीआई के माध्यम से मंगाइए ताकि आपका एक लिखित स्टेटमेंट आपके पास रहे, ठीक है। उसके बाद आपको वेट करना ही पड़ेगा, आपको जल्दबाजी करने से कुछ अब फ़ायदा होगा नहीं। आपका Withheld में गया है तो आपको भाग दौड़ करनी पड़ेगी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको क्या करनी चाहिए। इसके बाद भी यदि आपको कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट जरूर कीजिए। Thank you.